क्या आपका चश्मे का नंबर माइनस दस से ज़्यादा है और आप चश्मे से छुटकारा पाना चाहते हैं? तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। नमस्ते, मैं हूं Dr Trushaa Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou। तो हमारे पास अक्सर काफ़ी सारी क्वेरीज आती हैं जिसमें कि चश्मे का नंबर उनका माइनस दस से ज़्यादा होता है, कई बार माइनस पंद्रह, माइनस बीस और कई बार माइनस चौबीस तक उनका नंबर होता है और वो चश्मा हटवाना चाहते हैं। बट इन केसेस में हम जो रूटीनली LASIK सर्जरी करते हैं वो पॉसिबल नहीं होता है। तो ऐसे में एक पेशेंट के पास या व्यक्ति के पास क्या ऑप्शंस बचते हैं चश्मे से छुटकारा पाने के लिए? तो यूजुअली ऐसे पेशेंट्स के पास दो मेन ऑप्शंस होते हैं जिससे चश्मे का नंबर पूरा का पूरा हट सकता है। फर्स्ट ऑप्शन होता है फेकिक कॉन्टैक्ट लेंसेज। यदि आपकी उम्र 18 साल से ज़्यादा है और आपका चश्मे का नंबर स्टेबल है एक साल तक, तभी आपको इन सर्जरीज़ के लिए जाना चाहिए, क्योंकि ये सर्जरीज़ जो है वो परमानेंट सर्जरीज़ है, करेक्टिव सर्जरीज़ है और जो आज आपके चश्मे का नंबर है वो तो ये पूरा करेक्ट कर देगा, बट यदि आपका चश्मे का नंबर बढ़ती हुई स्टेज पे है तो हो सकता है चश्मे का नंबर वापस भी आ सकता है। तो जो रेगुलर सावधानियां हमको बरतनी होती हैं चश्मे का नंबर हटाने से पहले, वो सारे टेस्ट और सब कुछ पहले होने चाहिए, चेकअप्स होने चाहिए और अगर सब कुछ नॉर्मल है तभी हमको इन सर्जरीज़ के लिए जाना चाहिए। तो जो दो सर्जरीज़ जो हैं ऐसे पेशेंट्स के लिए आ, रहती है, उसमें पहला ऑप्शन है phakic intraocular phakic contact lens. Intraocular phakic contact lens में आँख के नेचुरल लेंस के सामने एक आर्टिफिशियल मटेरियल का लेंस इम्प्लांट करा जाता है। ये एक इंट्राऑक्यूलर सर्जरी होती है जिसमें हम आँख के अंदर एंटर करते हैं। 10 से 15 मिनट की सर्जरी होती है और एक पेशेंट के नंबर के अनुसार एक आर्टिफिशियल लेंस को आँख के अंदर इम्प्लांट करा जाता है उसके नेचुरल लेंस के सामने। इस सर्जरी में हम कितना भी चश्मे का नंबर हो मरीज़ का वो हम पूरा करेक्ट कर सकते हैं। इवन माइनस थर्टी तक, माइनस तीस तक भी चश्मे का नंबर करेक्ट किया जा सकता है। इसको बनाने वाली दो चार कंपनियां हैं, कंपनीज़ हैं जो कि ये लेंसेज बनाती हैं। एक इंडियन कंपनी है जो कि केयर ग्रुप कंपनी है, वो बनाती है IPCL के नाम से, और एक इंटरनेशनल कंपनी है जो कि स्टार विजन है और वो ICL बनाती है। तो ये सभी ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं और दोनों ही कंपनीज अच्छी हैं, दोनों के लेंसेज बहुत अच्छे हैं। तो आप ये दोनों में से कोई भी एक लेंस इम्प्लांट करवा सकते हैं चश्मे का नंबर हटाने के लिए।
जब हम इस सर्जरी के लिए जाते हैं तो कुछ बातों का इसमें ध्यान रखना होता है। आपके डॉक्टर्स पहले आपका चेकअप करेंगे और आँख के अंदर एक स्पेस देखेंगे कि पर्टिकुलर स्पेस अवेलेबल है कि नहीं आँख के अंदर लेंस को इम्प्लांट करने के लिए। क्योंकि ये लेंस आँख के अंदर डाला जाता है तो एक अमाउंट ऑफ स्पेस होना चाहिए आ, उसको इम्प्लांट करने के लिए। अगर वो स्पेस अवेलेबल नहीं है तो आ, हम वो लेंस को इम्प्लांट आँख के अंदर नहीं कर सकते हैं। आ, दूसरी बार, कई बार इस लेंस के साथ आँख का प्रेशर बढ़ना या मोतियाबिंद होना, तो glaucoma या cataract, इनका रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है। बट यदि आप अपने डॉक्टर की कांस्टेंट गाइडेंस में हैं, आपके डॉक्टर ने प्रॉपर चेकअप करा है और आप कंटिन्यूसली उनको फॉलोअप्स कर रहे हैं, तो फिर ये सब प्रॉब्लम्स भी नहीं होती हैं। बट डेफिनेटली अगर आप इस सर्जरी के लिए जा रहे हैं तो आप हमेशा अपने डॉक्टर के संपर्क में रहें और साल में एक बार सर्जरी के बाद ज़रूर दिखाएं। इस सर्जरी का एक एडवांटेज ये होता है कि जब हम ये लेंस इम्प्लांट करते हैं तो हमारा नियर विजन प्रिजर्व रहता है, मतलब पास के लिए हमको कोई चश्मे की आवश्यकता नहीं होती है और हम नॉर्मली दूर का भी देख सकते हैं और पास का भी देख सकते हैं। तो इसलिए फेकिक कॉन्टैक्ट लेंसेज जो है वो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आपका चश्मे का नंबर ज़्यादा है आंख में इम्प्लांट करने के लिए। जो सेकेंड ऑप्शन है वो है क्लियर लेंस एक्सट्रैक्शन या रिफ्रैक्टिव लेंस एक्सचेंज। तो ये उन मरीज़ों के लिए ऑप्शन है जिनमें आँख के अंदर स्पेस कम होती है और हम आँख के अंदर फेकिक कॉन्टैक्ट लेंस भी इम्प्लांट नहीं कर सकते हैं। ऐसे केसेस में हम उनके आँख का नेचुरल लेंस हटा के, जिस जैसे कि cataract सर्जरी होती है, और नेचुरल लेंस हटा के हम आँख के अंदर एक intraocularlens, normal lens implant कर देते हैं। इससे डेफिनेटली उनका चश्मे का नंबर पूरा ज़ीरो हो जाता है। आ, ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जो जिनका बहुत हाई नंबर होता है, आँख के अंदर स्पेस भी लिमिटेड होती है और उसमें हम फेकिक लेंस नहीं इम्प्लांट कर सकते हैं, तो उसमें भी रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। ये भी एक टाइम टेस्टेड प्रोसीजर है, काफ़ी सालों से डॉक्टर्स इस प्रोसीजर को कर रहे हैं और इसके भी कोई मेजर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। सिर्फ इसका एक डिसएडवांटेज ये होता है कि जब आप रिफ्रैक्टिव लेंस एक्सचेंज के लिए जाते हैं और आपका नेचुरल लेंस हट जाता है, तब आँख के पास देखने की क्षमता जो है वो कमज़ोर हो जाती है। तो इसलिए ऑपरेशन के बाद आपका दूर का नंबर तो ख़त्म हो जाएगा, बट पास के लिए आपको चश्मे का नंबर लगाना पड़ेगा। तो ये दोनों बहुत ही अच्छे ऑप्शंस हैं और दोनों से आप अपने बहुत ही मोटे चश्मे के नंबर से बिल्कुल छुटकारा पा सकते हैं। तो इसके बारे में बिल्कुल अपने डॉक्टर से संपर्क करिए और उनसे डिस्कस करिए। Thank you.